सुप्रभात बच्चों, आज मैं हिंदी विषय में भाषा माधुरी पुस्तक पाठ उन्नीस गुब्बारे वाला कविता पढ़ाने जा रही हूँ। बच्चों, पहले हम इस शीर्षक का मतलब जानेंगे क्या है। गुब्बारा गुब्बारा मीन्स क्या होता है? बैलून्स। और गुब्बारे वाला मीन्स क्या होता है? Balloon seller. Balloon seller. आपको बहुत पहले से गुब्बारा बहुत पसंद होगा। बच्चे छः महीना के बाद ही खेलने लगते हैं बैलून से, और बैलून उनको बहुत अच्छा लगता है, और बैलून जब ऊपर जाता है तो और भी अच्छा लगता है। और बैलून से हम कई चीज़ भी बना सकते हैं, जैसे बंदर बना सकते हैं, डॉल बना सकते हैं, गुड़िया बना सकते हैं। इस तरह करके बैलून्स हर तरह से हम लोगों को अच्छा लगता है। तो एक बैलून सेलर क्या कहता है, ये सुनिए इस कविता में। हरा लाल और नीला पीला, जैसा चाहो रंग रंगीला। आप पिक्चर में देखिए, यहाँ हरा लाल नीला पीला हर कलर का बैलून है। रंग रंगीला, रंग रंगीला मीन्स ऑफ डिफरेंट कलर्स। मुझसे ले लो एक गुब्बारा, देखो कैसी हो पौबारा। गुब्बारे वाला बोलता है, हमसे एक गुब्बारा लेकर देखो और देखो तुम्हें कितना फायदा होगा। पौ बारह का मतलब होता है लाभ। देखो तुम्हें कितना लाभ होगा। लाभ मीन्स फायदा। खेलो इसको गेंद बनाकर, चाहे इसे बना लो बंदर। बैलून को आप बॉल बना करके भी खेल सकते हैं और इसको मंकी भी बना दे सकते हैं, यहाँ पर जैसा बना हुआ है, और डॉल भी बना सकते हैं। चाहे इसे बना लो बंदर, ऊपर ही उठता जाएगा, हवा भरी है इसके अंदर। ये हमेशा ऊपर ही उठता जाएगा, हवा भरी है इसके अंदर। यहाँ गैस वाले बैलून का बात हो रहा है। गैस वाला बैलून हमेशा ऊपर की ओर जाता है और जिसमें गैस नहीं रहता है वो नीचे की ओर भी आता है। छोटा मोटा लंबा गोल, इसकी अब क्या खोलूं पोल। बैलून बहुत तरह के होते हैं, पतले भी होते हैं, मोटे भी होते हैं, लंबे भी होते हैं, छोटे भी होते हैं, बहुत तरह का बैलून होता है। गुब्बारे वाला बोल रहा है कि अब इसके बारे में ज़्यादा बखान मैं क्या करूं, ज़्यादा कुछ क्या बोलूं। खोलूं पोल मीन्स इसके बारे में बहुत सारे बात बोलना।
लेता हूँ मैं कम ही मोल, वैसे तो यह है अनमोल। और गुब्बारे वाला बोल रहा है कि मैं इसका कम कीमत ही ले रहा हूँ, वैसे यह अनमोल है, इसका कीमत लगाना मुश्किल है, इसका कीमत लगाना मुश्किल है, मैं कम ही पैसे में दे दे रहा हूँ। जल्दी ले लो एक गुब्बारा, कोई भी प्यारा गुब्बारा, कोई भी सुंदर गुब्बारा, जो भाए वो ही गुब्बारा। और बैलून सेलर क्या बोल रहा है कि बच्चों आप लोग जल्दी आइए और मेरा एक गुब्बारा ले लीजिए। कोई भी गुब्बारा ले सकते जो आपको प्यारा लगे, कोई भी गुब्बारा ले सकते जो आपको सुंदर लगे, जो आपके मन को अच्छा लगे वो ही गुब्बारा ले सकते हैं। कैसे ले लूं एक गुब्बारा, मुझे पसंद है हर गुब्बारा। और बच्चे क्या बोल रहे हैं कि मैं एक गुब्बारा कैसे लूं, मुझे एक गुब्बारा लेना अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे सब गुब्बारा चाहिए, जितने गुब्बारे दिखाई दे रहे हैं मुझे सब गुब्बारा चाहिए। ये भी वह भी हर गुब्बारा, मुझे पसंद है हर गुब्बारा। बच, एक बच्चा को भी सब गुब्बारा पसंद है, जितना गुब्बारा दिखाई दे रहा है। तो बच्चे के साथ ये उलझन है, वो कहता है कि मैं एक गुब्बारा कैसे लूं, मुझे सारा गुब्बारा अच्छा लग रहा है। बच्चों आप लोग इस कविता का अर्थ तो समझ ही गए, आप सबको इस कविता का मतलब समझ में आ गया होगा। अब मैं हाव भाव के साथ इसको उच्चारण सहित पढ़ के सुना देती हूँ। इसी तरह से आप लोग याद करेंगे। हरा लाल और नीला पीला, जैसा चाहो रंग रंगीला, मुझसे ले लो एक गुब्बारा, देखो कैसी हो पौबारा। खेलो इसको गेंद बनाकर, चाहे इसे बना लो बंदर, ऊपर ही उठता जाएगा, हवा भरी है इसके अंदर। छोटा मोटा लंबा गोल, इसकी अब क्या खोलूं पोल, लेता हूँ मैं कम ही मोल, वैसे तो यह है अनमोल।
जल्दी ले लो एक गुब्बारा, कोई भी प्यारा गुब्बारा, कोई भी सुंदर गुब्बारा, जो भाए वो ही गुब्बारा। कैसे ले लूँ एक गुब्बारा, मुझे पसंद है हर गुब्बारा, ये भी वह भी हर गुब्बारा, मुझे पसंद है हर गुब्बारा। बच्चों, आप ऐसे ही गाएँगे और इसको याद करेंगे। ये बहुत ही अच्छा कविता है। तो यही आपका होमवर्क है। इसको आपको याद करना है और कॉपी में लिखकर भेजना है। धन्यवाद।